Hello friend, welcome to my channel. आज हम बहुत ही इजी पैटर्न में पफ वाला sleeves design बनाएँगे। उसके लिए हमने साढ़े दस इंच लंबा एक कपड़ा लिया है, जिसकी चौड़ाई दस इंच है। सेम साइज़ का हमें एक और कपड़ा लेना है। इन दोनों कपड़े को ऐसे ज्वाइंट कर देंगे। अब हमें बीच में से कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ पर हमें साढ़े चार इंच की लंबाई ऐसे नापनी है। ये देखिए, साढ़े चार इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे, फिर एक इंच आठ पॉइंट की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे और स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हम लाइन अप कर लेंगे। अब ये देखिए, यहाँ कोने की साइड में हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करना है। फिर यहाँ ऊपर की साइड में तिरछी में हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करेंगे। यहाँ नीचे की तरफ हम दो इंच दो पॉइंट की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे और ये देखिए, हल्का सा हमें अंदर की तरफ गोल शेप का पैटर्न लेना है। ये देखिए, ऐसे लेना है आपको, आर्मोल का शेप दे देना है ऐसे लाइन अप करके। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद अब ये देखिए, हम यहाँ पर पाँच इंच की चौड़ाई नापेंगे। पाँच इंच की चौड़ाई पे हमें कपड़े को हल्का सा फोल्ड करके ऐसे कट कर लेना है। ये वाली लाइन की अब हम कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए, कुछ इस तरीके से हमने स्लीव्स की पैटर्न की कटिंग की है। अब हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे। ये बहुत ही इजी तरीका है new pattern में पफ वाला sleeves design बनाने का। अब हम धागे को कट करेंगे और किनारे की साइड से हल्का हल्का कपड़े को अब हम इस कपड़े को फोल्ड करके सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। अब ये देखिए, यहाँ से दोनों साइड से कपड़े को ऐसे ज्वाइंट करके सिलाई चला देनी है। धागे को कट करके कपड़े को सीधा कर लेंगे। अब दोनों कपड़े को ज्वाइंट करते हुए किनारे की साइड से ऐसे सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट करेंगे और ये देखिए, यहाँ पर हमने कट लगाई थी। दोनों कट के बीच में यहाँ से यहाँ तक हमें सिलाई चला देनी है। कच्ची सिलाई चलाएँगे। मशीन के धागे को थोड़ा ढीला करके कच्ची सिलाई चलाइएगा। अब जो हमने सिलाई चलाई है उस धागे को हल्के हाथों से ऐसे हमें खींचना है जिससे हमारे कपड़े में चूनट बनेगा। तो ये देखिए, हमने कपड़े में ऐसे चूनट बना ली है। अब हम चूनट को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी सिलाई करनी है। चुनट के ऊपर सिलाई चलाने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमने पफ वाली स्लीव्स की सिलाई कर ली है। जब आप इसे पहनेंगी तो आपके स्लीव्स का लुक कैसा आएगा ये देख लेते हैं। तो ये देखिए हमारे स्लीव्स का फाइनल लुक, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप इसे ब्लाउज में भी बना सकती हैं, सूट में भी बना सकती हैं और फ्रॉक में भी बना सकती हैं। अगर आपको हमारा ये न्यू पैटर्न का पफ वाला स्लीव्स डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching my video.